प्रेंस को आपको बहुत स्वागत हैं को साथियों की मेल और कमिट आया थे कि शरह आर्टं की चाइप की बारी में बताईए उसका नेमों करेगे यह बताईए तो आज यह वीडियो दोस्तों है चाय की बारी में है चाय इतना बहतरन क्वालिटी है आप सोच नहीं सकते हैं यह हमारा सरीर की जो एसिड तत्यों को घटा दी है बजार की चाय पीने से हमारा सरीर का एसिड तत्यों बढ़ती है पर यह हमारा सरीर का एसिड को निकाल देती है chemical को हमारा सरीर को खुराब जो रहता है acid उसको घड़ा देती है और साथ-साथ यह हमारा सरीर के लिए powerful एक antie excellent की तरह काम करती है दोस्तों यह बजार की चाए हम पीने से हमारे सरदर्द होती है, कुछ लोग की एसिट हो जाती है ये चाय में ऐसा कुछ भी नहीं होने वाली है बजायर की चाय में color liquotin attach रहती है जो कि हमारा सरीर के लिए लुक्शान दायग रहती है इस चाय में किसी भी प्रकार की antipixel color या लिकडिन नहीं है और दोस्तों ये जो चाय है इतना बहतर चाय है आप सोच नहीं सेकते जैसे यूज करेगे आपको पता चलेगा बजार की चाय से ये कम चाय पती में काम हो जाती है बजार की चाय आप एक बार अगर बना के रख देते हो तो वो चाय थोड़ी देर बाद काला हो जाती है ये च चाय बजर की चाय से बहुत सस्ती भी रहती है आप किसी भी स्टोर से आर्सम की स्टोर से उसे परचस कर सकते हो किसी भी आर्सम की साथी से यह परचस कर सकते हो अगर आपका आर्सम की आईडी नहीं है तो अगर आपको यह चाय चाहिए तो आप नीचे कमेट भी में आप बता कर सकते हो मुझे मैल कर सकते हो ठीक है दोस्तों तो चलिए आज इस चाय की बारी में हम आज डेटल्स में देखेंगे कि यह चाय की कितना बैतर क्वालिटी है ठीक है दोस्तों वीडियो को बने रहे है लाश्ट तक तो आपको यह अच्छी तरह से पता चल जाएगा कि यह चाय की कितना बैतर खुबी है क्या क्या है प्रेंट्स आज हम यह हमारा आर्सियम चाय का डेवो करेंगे कि देखेंगे इसमें कितना हमारा सरीर के लिए पुसक तत्यों है जो कि बजार की चाय पीने से सरीर में एसिड होता है और यह आर्सियम की चाय पीने से हमारा सरीर का कैसे एसिड तत्यो को घटा दी है हमारा सरीर का जो chemical की दोतों को बाहर करती है उसका हम आज test करेंगे ठीक है तो उसके लिए हमें चाहिए आर्शेम की चाहिए जो मैंने फेले से ले रखा है ठीक है इसमें ले रखा है और दोस्तों चावल यह बेटाडेन आडेन सोलुशन ठीक है और साब पानी चाहिए और तिन ग्लास चाहिए ठीक है तिन ग्लास चाहिए और सबसे पहले मैंने यह पानी गरम कर लेता हूं ठीक है मैं आपको यह बता दू कि यह जो अपना चाहिए इसमें किसी भी प्रकार की अंटिफिक्सल कलर या कोई भी क्यानिकल के तत्व ऐसा नहीं रहती है और यह चाहिए पीने से किसी भी आदमीं की आदत नहीं बनती है यह चाहिए पीने से किसी भी आदमीं की सरदर्द या पैट दर्द ऐसा कुछ भी नहीं होती है जो बज़ार की चाहिए से होती है और इस चाहिए में कोई भी रहान जाती है कि खांगये कि यह चैपती कि यह तुरंद पक जाएगा थिक इसुए से की यह दोस्तों पकने के और वाद हो जो उसका गून है गून बाहर आती है और वो हमारे शरीर के लिए कितना फाइदे मंद रहती है उसका हम आज देखेंगे ठीक है और उसको एक ग्लास में ले ले लेते हैं ठीक है ये हो गया हमारा पानी यह हो गया हमारा पानी ठीक है अब इसमें मैंने दो चमच डाल दता हूं अपना आर्सीम का चैपती ठीक है फ्रेंड्स इस देख सकते हैं यह आर्सीम का चैपती मैंने इसमें मिक्स कर दिया ठीक है उसके बाद हम क्या करेंगे यह है खले ग्लास जिसमें मैंने थोड़ा से चावल मिला लेती हूं ठीक है अब यह देख सकते हैं चावल एकदम सफ़द है ठीक है एकदम सफ़द है ठीक है ठीक है फ्रेंड्स और इसमें देखिए यह है आड़न सेलेशन जो कि एक केमिकल लर्चाती है यह केमिकल आपको आसाने से किसी भी मेडिसिन स्टोर में दबाई की दुकान में मिल जाएगा ठीक है मैंने अब इसमें मिला लिया ठीक है अब देख सकते हैं यह चावल का कलर बिल्कुल बदल गया है बिल्कुल एकदम बदल गया है देखें एकदम बदल गया चावल का कलर देख सकते हैं आप बिल्कुल बदल चुका है एकदम काला हो गया है यह अपना सरीर का केमिकल को दर्चाती है ठीक है फ्रेंड्स तो मैं इसमें कुछ सांपुल रख देता हूँ इसमें कुछ सांपुल रख देता हूँ ताकि हमें पता चले कि चावल का कलर केसा था ठीक है? अब फ्रेंड्स ये हो गया अपना केमिकल वाला चावल जो हमारा सरीर का मैला को दर्शाती है और दोस्तो हम देखेंगे ये अपना जो आर्सिम की चाई पीने से केसे हमारा सरीर का जो घटक जो मैला को केसे ये बाहर निकालती है उसका आज हम टेस्ट करेंगे ठीक है? मैंने अब ये चाई पती का जो पानी है उसका आप देख सकते हैं अच्छे से ये पकने के बाद जो उसका असिल कलर सामने आया है आप देखेंगे दोस्तों बजर की चाय अगर आप ऐसे पकाएंगे तो ये काला कलर बन जाएगा और थंडे पानी में जैसे मिला होगे तो इसमें कलर निकलेगा पर ये चाय पती में इसा कोई भी परिणाम आप नहीं दिखेंगे ये पकने के बाद उसका जो ओरिजिनाल कलर निकलती है ठीके तो मैं आपकी सामने ये दिखा देती हूँ फिर से ये चाय पती का पानी है और ये केमिकल वाला चावल है ठीक है मैं इसमें मिला देती हूँ देख सकते हैं आप उसका color भी चायपती का color है और ये काला है ठीक है मैं ये दोना में मिला लेती हूँ ठीक है friends आप देखें आप अब ये परिणाम दिखिए दिखिए जो हमारा चावल है बिल्कुल ये उसका असिल कलर में आ चुका है ठीक है अगर दोस्तों हम बात करें कि ये जो आप सोच रहे होगे कि इसमें थोड़ा से कुछ कलर होता और ये धोने से भी पानी से धोने से भी छुट जाया सकता है और ये तो भी उपर से उगला हुआ पानी है तो इसमें से आसानी से छुट गया होगा तो आपको यह भी पानी से धोकी दिखा देती हूँ यह दोस्तो इतने आसाली से छोटने वाला नहीं है देंखें busy उसमें पानी मिलाया ठिक है और मैंने उसको अच्छी से मिला देता हूँ ठिक है अब देज़ सकते हैं यह पानी का कलर भी बगल चुका है और मैंने ये पानी को निकाल देती हूँ ठीक है अब देख सकते हैं अब भी ये कलर ही है अब भी ये कलर है देख सकते हैं वापिस और एक बार धोगे आपको दिखा देती हूँ देख सकते हैं और ये पानी का कलर बिल्कुल साप हो चुका है मगलब की बाकी जो भी कलर दिखता है ये अपना चावल में ही है ठेक है अब देख सकते हैं इसमें से स्रिफ चावल ही बचा है और ये चावल का कलर अब भी वो केमिकल से भरा हुआ है पर दोस्तों जिससे हम ये पानी में मिलाए चाय की पानी से चाय पती का पानी तो उसका कलर बिल्कुल साप हो चुका है देख सकते हैं आप तो दोस्तों ये चाय हम यूज करने से हमारा सरीर का घटक जो केमिकल से रेता है वो केमिकल को बाहर निकालने में ये हमें मदद करती है तो दोस्तों ये चाय पती फिने से हमारा शरीर की दवाई जिसे काम करती है ये चाय अमारा शरीर के लिए बहुत अच्छे है तो ये चाय पती यूज करना चाहिए तो बजार का Kemicals कराबबाला चाय यूज नहीं करना चाहिए ठेक है दोस्तों तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक यारे सहर कुरना बिल्कुल ना भूले ठैंक यू जै आर्सेम तो फ्रेंड्स आपको पता चल गया होगा ये चाय कितना हमारे सरीर के लिए मौतोपुन ने हमारा सरीर का ये एसिड बढ़ाती नहीं है बलकि उसके घड़ाती है और हमारा सरीर को काफी बहुत बढ़िया सहत के लिए अच्छे फाइदे मन देती है ठीक है फ्रेंड्स तो ये चाय हर घर तक पंचाने की हम कोशिस करेंगे ताकि लोग को पता चले आर्सेम की चाय की कितना बैतर क्वालिटी है और दूसरी बात दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक है और शेर कीजिए वीडियो को अपने दोस्त की साथ शे झिले लग यार तो